सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GP Advice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो नमस्ते दोस्तों, आज सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जो हमारे एक्स गवर्नर है रघुराम राजन जी और साथ में आरबीआई के हेड भी रह चुके हैं रघुराम राजन, उन्होंने स्कूल रीओपनिंग को लेकर एक स्टेटमेंट दी है। स्टेटमेंट उन्होंने ये दी कि अगर स्कूल अब नहीं खोले गए, जिस तरीके से स्कूल हर जगह पर बंद हो रखे पिछले दो सालों से, अगर अभी भी स्कूल नहीं खोले गए तो हमारी एक ऐसी पीढ़ी होगी जो कम पढ़ी लिखी होगी। पहली बात, मैं रघुराम राजन सर से बहुत एग्री करता हूँ, मेरे से बहुत एजुकेटेड है, मेरे से बहुत एक्सपीरियंस पर्सन है, बट इनकी बात कहीं ना कहीं सही होगी। लेकिन मेरी भी एक मन में एक क्वेश्चन है कि पीढ़ी तो तब होगी जब वो ज़िंदा रहेगी। अगर ये पेंडेमिक के अंदर अब ऐसे हालात बन गए तब बच्चों को घर पे रहना पड़ रहा है। कौन चाहता है ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करना, कौन चाहता है घर पे बैठना? हर कोई यही चाहता है कि बाहर जाए, इंजॉय करे स्कूल लाइफ। बट अब हालात ऐसे बन गए हैं, बच्चों का सिलेबस कंप्लीट नहीं है। बच्चे, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि मैक्सिमम बच्चे चाहते हैं कि एग्ज़ाम स्कूल सब ऑनलाइन मोड से हो। बैक बेंचर सिर्फ बैक बेंचर नहीं चाहते, टॉपर भी ये चाहते हैं, क्योंकि हर किसी को अपनी हेल्थ ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है। अपनी हेल्थ से ज़्यादा जो पेरेंट्स है उनके कई सारे ऐसे फादर मदर है जिनको बीपी शुगर जैसी जो ख़तरनाक बीमारी है वो भी हो रखी है, और ये जो वायरस है वो बच्चों की पेरेंट्स की हेल्थ पे भी इम्पैक्ट डाल रहा है, तो उसके लिए वो सभी घर पे रहना ज़रूरी समझते हैं। दूसरी तरफ स्कूल भी गारंटी नहीं लेता कि बच्चों को अगर कुछ हुआ तो उसकी कोई स्कूल गारंटी नहीं लेता, तो बच्चे कैसे जाए। बाकी मैं आप सभी बच्चों से भी अपील करूँगा कि आप लोग भी अब स्टडीज़ करो, क्योंकि अपना जो देश है उसको आगे आप सभी ही बढ़ा सकते हो। आप एक नए नए इंडिया की एक नई सोच और नए बच्चे हो, नई यूथ हो इंडिया की। तो आप लोगों से यही अपील है कि आप लोग स्टडीज़ पे भी फोकस करो, साथ में अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखो। बाकी अगर कोई स्कूल रीओपनिंग वगैरह पे कोई अपडेट आता है तो मैं आपको ज़रूर वीडियो बना के बताऊंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी जरूर शेयर करना अपने फैमिली के नेक्स्ट वीडियो में, और गाइज अपने फीडबैक जरूर कमेंट करके बताना। तो अपने फैमिली के नेक्स्ट वीडियो में तब तक आसिंग घर पर रहो, सेफ रहो।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए, मार दीजिए, क्यों कष्ट हो रहा है आपको? अगर अच्छी लगी मार दीजिए।